हाँ जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट में कैसे ट्रेड करना है, आपको कैसे डाटा को एनालाइज करना है, क्योंकि जब तक आप डाटा को एनालाइज नहीं करेंगे आप सही ट्रेड में एंट्री नहीं ले सकते। जब तक आपका व्यू नहीं सही होगा आप मार्केट में सही ट्रेड में एंटर नहीं कर सकते, आप तब तक प्रॉफिट नहीं कर सकते। सो, अक्सर मैं जो ग्रुप में डाटा शेयर करता हूँ मैं उसी के बारे में आपको समझाना चाहूँगा कि आपको कैसे उस डाटा को रीड करना है और रीड करके कैसे सही ट्रेड में घुसना है, वो सारी चीज़ें जानेंगे। देखिए देखिए सबसे पहले जो मैं अपने ग्रुप में जो डाटा शेयर करता हूँ वो यही शेयर करता हूँ। सो बेसिकली ये क्या है, इसको पीसीआर डाटा बोलते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये पीसीआर लिखा हुआ। सो, अभी मैं आपको इस डाटा को इंटरप्रेट कैसे करना है मैं आपको वो सिखाने जा रहा हूँ, कैसे इसको पढ़ना है, कैसे इसको पढ़ के ट्रेड करना है। देखिए जैसे ये सबसे पहले मॉर्निंग में जैसे ये डाटा बनता है साढ़े नौ बनता है। सो, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आपको देखनी है मैं आपको वो बताता हूँ। यहाँ पे है चेंज इन कॉल ओआई, ठीक है, और सेम एज it is साथ में देखेंगे चेंज इन पुट ओआई, मतलब कि ये जो चेंज इन कॉल ओआई मतलब ये है कॉल राइटर्स का डाटा, और ये चेंज इन पुट ओआई मतलब ये है पुट राइटर्स का डाटा। अभी पहले मैं छोटा सा डिफरेंस बताना चाहूँगा कि ये कॉल राइटर्स होते कौन है, इनका क्या मोटिव होता है। कॉल राइटर्स का मोटिव होता है कॉल को राइट करना, और वो कॉल को क्यों राइट करते हैं, जब उनका व्यू बेरिश होता है, मतलब कि अगर वो मार्केट को नीचे ले जाना चाहते हैं, मान के चलिए कोई भी बंदा मार्केट को नीचे ले जाना चाहता है, अगर वो सेलर है तो वो क्या करेगा, कॉल राइट करेगा। सेम एज it is जो बंदा मार्केट को ऊपर ले जाना चाहता है और अगर वो सेलर है तो वो क्या करेगा, पुट राइट करेगा, ठीक है। यानी कि अगर बीरिश देखना है तो कॉल राइटर देखना है, अगर बुलिश देखना है तो पुट राइटर देखना है। अभी बात आती है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें बुलिश ट्रेड लेना है या बीरिश ट्रेड लेना है। देखिए उसके लिए ये जो मार्केट ट्रेंड है, आप देख रहे हैं ना यहाँ पे ट्रेंड, ये जो देख रहे हैं ट्रेंड सेंटीमेंट, यहाँ से हमें पता चलता है कि मार्केट का सेंटीमेंट क्या है, मतलब कि बुलिश है कि बीरिश है। अगर ये मतलब कि ये जो आप देख रहे हैं ना जीरो से ऊपर है तो मतलब बुलिश सेंटीमेंट है, अगर जीरो से नीचे है यानी कि कई दफ़ा आपको ये जीरो जैसे ये ऊपर की साइड नीला लाइन बन रखा है ना, सेम एज नीचे की साइड भी बन सकता है, तो अगर जीरो से नीचे है तो मतलब मार्केट बेरिश है, ठीक है, मार्केट का जो ट्रेंड है वो बेरिश है। सेम एज it is अगर मैं आपको समझाता हूँ कि इसको इंटरप्रेट कैसे करना है। देखिए यहाँ पे जब साढ़े नौ डाटा बना तो यहाँ पे चौरासी लाख कॉल साइड में बना और पैंसठ लाख पुट साइड में बना, मतलब कि यहाँ पे कॉल राइटर मतलब कि जो मार्केट को गिराना चाहते हैं वो ज़्यादा है और यहाँ पे सिर्फ पैंसठ लाख, यानी कि लगभग मान के चलिए इसमें पंद्रह लाख का डिफरेंस है, मतलब कि पंद्रह सॉरी अठारह लाख का डिफरेंस है, मतलब कि अठारह लाख लोग कॉल साइड में है, मतलब कि अठारह लाख लोग ज़्यादा हैं पुट साइड में, पुट साइड से कॉल साइड में ज़्यादा है, मतलब कि अठारह लाख लोग मार्केट गिराने वाली साइड में है।
सेम एज इट इज नौ पैंतालीस पे डाटा बन के आया, तो अभी क्या हुआ, ये जो थे ना ये भाग गए, मतलब कि घट गया डाटा और यहाँ पे पॉजिटिव हो गया, मतलब कि अभी ये पुट राइटर्स कॉल राइटर्स के ऊपर भारी हो गए, मतलब कि अभी क्या हो गया, सेंटीमेंट चेंज हो गया, मतलब कि अभी यहाँ पे मार्केट ऊपर की साइड जा सकता है। यही चीज आप देखिए, पहले क्या था, जब कॉल राइटर्स डाटा मतलब कि ज्यादा हैवी थे तो क्या था, मार्केट का ट्रेंड नीचे जा रहा था। जैसे ही नौ चालीस पे ट्रेंड चेंज हुआ, मतलब कि आप देखेंगे यहाँ पे ये लोग घटने शुरू हुए, ये लोग बढ़ने शुरू हुए, तो क्या हो गया, ट्रेंड चेंज हो गया, मतलब कि अप जाना शुरू हो गया। सेम एज इट देखिए यहाँ पे ये घटना शुरू हो गया और ये बढ़ना शुरू हो गया, ये घटते जा रहे हैं, ये बढ़ते जा रहे हैं। सो यहाँ से हम ऐसे डाटा को इंटरप्रेट करते हैं, ऐसे पढ़ते हैं। अगर इस साइड में डाटा बढ़ रहा है, यानी कि पुट साइड में डाटा बढ़ रहा है और कॉल साइड में घट रहा है, तो मतलब कि जो जिन लोगों ने मार्केट को शॉर्ट किया था, जो लोग मार्केट को नीचे ले जाने के लिए बैठे हुए थे, वो लोग भाग रहे हैं। ठीक है जी। सेम एज इट इज अगर उल्टा भी आप इसको ले सकते हैं, मान के चलिए ये लोग भाग रहे, पुट वाले भाग रहे और ये लोग बढ़ रहे, तो मतलब मार्केट को ये जो लोग ऊपर ले जाना चाहते थे वो लोग भाग रहे हैं और जो मार्केट को नीचे ले जाना चाहते हैं वो बढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से आप नंबर्स पे जाइए और साथ में पीसीआर देखिए। अगर पीसीआर पॉजिटिव, पहले देखिए, पहले में क्या था, पीसीआर नेगेटिव में था, तो इसीलिए मार्केट नीचे जा रहा था। ठीक है, अभी जैसे एक पॉइंट उनतीस फिर तीन पॉइंट बाईस ये बढ़ रहा था, तो मार्केट वैसे वैसे ऊपर की साइड पे जा रहा था। सो पीसीआर को देख के भी लोग ट्रेड करते हैं। अगर इस हिसाब से, अगर इस डाटा को इंटरप्रेट करेंगे तो आप ज़्यादा एक्यूरेसी मिलेगी आपके ट्रेड में। मान के चलो अगर आप दिन में चार ट्रेड लेते हैं तो चार में से तीन ट्रेड आपके एक सौ एक परसेंट सही जाएंगे। अगर आप खाली पीसीआर को देख के, अगर इस नंबर्स को देख के ट्रेड करेंगे तो आपका भी मतलब कि आपके चार में से एक ही ट्रेड सही जा सकता है और उसमें तीन ट्रेड गलत जा सकते हैं। मतलब इन दोनों को यूज करिए, इसको भी यूज करिए और इसको भी यूज करिए। इस तरीके से आप मार्केट का डाटा एनालाइज करके, और बैंक निफ्टी, ये बैंक निफ्टी का डाटा सेम ऐसी निफ्टी का भी डाटा होता है। अगर आप निफ्टी में ट्रेड करना चाहते हो तो निफ्टी का भी सेम आप ऐसे ही एनालाइज करिए। अगर बैंक निफ्टी में ट्रेड करना चाहते हो तो बैंक निफ्टी को भी आप ऐसे ही एनालाइज करिए। सो इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं डाटा को एनालाइज करके।